दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस YouTube channel DTH tricks world में। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको एक बहुत ही कमाल के सैटेलाइट मीटर के बारे में बताने वाला हूं, जिसमें आप टीवी देखते हुए किसी भी डिश को बहुत ही आसानी से सेट कर सकते हैं। तो इसकी कंप्लीट जानकारी पाने के लिए इस वीडियो को लास्ट तक ध्यान से देखिए। और आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप अभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दिए गए बेल आइकन को दबा के ऑल का ऑप्शन भी सिलेक्ट कर लीजिए। तो दोस्तों इस तरह का बॉक्स आता है, iBravebox कंपनी है, V9 finder इसका मॉडल नंबर है, H D digital satellite finder लिखा हुआ है यहाँ पे, डी बी एस और D B S two technology को ये सपोर्ट करता है। इस satellite finder में आप टीवी देखते हुए किसी भी डिश को यहाँ पे सेट कर सकते हैं और साइड में यहाँ पे iBravebox की ब्रांडिंग की गई है और बैक साइड में भी दोस्तों वही लिखा हुआ है जो इसके फ्रंट साइड में लिखा हुआ है। अब मैं बॉक्स को ओपन कर देता हूँ। बॉक्स को ओपन करने पे सबसे पहले आपको यूजर मैनुअल मिल जाता है, तो यूजर मैनुअल को पढ़कर आप इसको अच्छी तरीके से ऑपरेट कर पाएंगे। तो ये आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं अच्छी तरीके से। और इसके बाद में यहाँ पे आपको satellite finder मिलता है जो कि एक पाउच में आता है, तो इसको मैं साइड में रख देता हूँ और इसके साथ में जो भी सामान मिलता है वो आपको बता देता हूँ। इसके साथ में आपको एक बेल्ट मिलती है, इसकी सहायता से आप satellite finder को गले में टांग सकते हैं। और यहाँ पे एक छोटी सी ऑडियो वीडियो केबल दी गई है, तो ये भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगर आप इसे कार में चार्ज करना चाहते हैं तो उसके लिए भी यहाँ पे एक कार चार्जर मिलता है, तो इसकी सहायता से भी आप satellite finder को चार्ज कर सकते हैं। तो ये आप देखते हैं। और बॉक्स के अंदर दोस्तों यहाँ पे एक यू प्लग का 12 वोल्टेज डीसी का पावर एडेप्टर मिलता है, जिसकी सहायता से आप अपने satellite finder मीटर को ईजिली चार्ज कर सकते हैं। तो ये सामान आपको इस satellite finder मीटर के साथ में बॉक्स के अंदर मिल जाते हैं। अब दोस्तों मैं आपको यहाँ पे satellite finder मीटर के बारे में बता देता हूँ। तो ये दोस्तों एक पाउच के अंदर आता है और इस पाउच को आप यहाँ से ओपन कर सकते हैं। ओपन करते ही आपको यहाँ पे सामने ही satellite finder मीटर दिख जाएगा और इसको आप पाउच से बाहर भी निकाल सकते हैं कुछ इस तरीके से। Satellite finder पर सबसे ऊपर iBravebox की ब्रांडिंग की गई है और नीचे V9 finder इसका मॉडल नंबर लिखा हुआ है। यहाँ पे दोस्तों इसकी डिस्प्ले मिल जाती है। डिस्प्ले के नीचे पावर की बाईस के तेरह वोल्टेज बाई अठारह वोल्टेज लॉक और चार्ज की एलईडी मिल जाती है और नीचे बटन दिए गए हैं। और दोस्तों इसके बैक साइड में आप देखेंगे तो यहाँ पे इसकी डिटेल दी गई है। इस मीटर में आपको तीन हज़ार एम एच की बैटरी मिल जाती है, जिसको आप बहुत ही आसानी से चार्ज कर सकते हैं। और यहाँ पे इसका स्पीकर दिया गया है और साइड में दोस्तों यहाँ पे एलईडी टीवी में कनेक्ट करने के लिए एचडीएमआई का पोर्ट यहाँ पे दिया है। पुरानी सीआरटी टीवी में कनेक्ट करने के लिए एवी आउट का पोर्ट दिया और एक एवी इन का पोर्ट दिया है। सेप्टोस भी आप कनेक्ट कर सकते हैं। इसको चार्ज करने के लिए नीचे की तरफ बारह वोल्टेज डीसी का यहाँ पे पोर्ट दिया है और एक यूएसबी का पोर्ट दिया सॉफ्टवेयर अपग्रेड करने के लिए। Satellite finder को ऑन ऑफ करने के लिए ऊपर की तरफ यहाँ पे एक ऑन ऑफ स्विच दिया है और यहाँ पे डिस्क का वायर कनेक्ट करने के लिए एल एन बी इन का पोर्ट यहाँ पे दिया है। तो देख सकते हैं दोस्तों कुछ इस तरह का ये satellite finder मीटर आता है। अब मैं आपको मीटर को ऑन करके बता देता हूँ। ऑन करने के लिए ऊपर से स्विच ऑन करना होता है। जैसे आप स्विच ऑन करते हैं नीचे एलईडी ऑन हो जाती है और दोस्तों इसकी डिस्प्ले ऑन हो चुकी है। डिस्प्ले पर iBravebox कंपनी का नाम यहाँ पे लिखा हुआ आ चुका है। Satellite finder ऑन होने में दोस्तों थोड़ा टाइम लेता है, तो यहाँ पे ये ऑन हो चुका है। और अभी दोस्तों इसमें सिग्नल नहीं आ रहा क्योंकि दोस्तों डिस्क का वायर मैंने इसमें कनेक्ट नहीं किया। तो सबसे पहले मैं डिस्क का वायर इसमें कनेक्ट कर देता हूँ। जैसे मैं डिस्क का वायर इसमें कनेक्ट करूँगा तो आप देखते हैं यहाँ पे दोस्तों वीडियो आ चुकी है। और यहाँ पे मैं सबसे पहले आपको सिग्नल दिखा देता हूँ। इन्फो का बटन दबाते हैं यहाँ पे सिग्नल दिख जाएगा और राइट साइड में ऊपर की तरफ आपको दोस्तों इसकी बैटरी दिखाई देगी, तो वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो अब दोस्तों मैं मेन्यू बता देता हूँ इसका। तो मेन्यू का बटन दबाते हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले आपको चैनल लिस्ट दिखाई देगी, जिसमें TV channel list, radio channel list और डिलीट ऑल का ऑप्शन मिल जाता है।
अब मैं यहाँ से बैक करूँगा। बैक करने के बाद में यहाँ पे इंस्टॉलेशन मिलता है। इंस्टॉलेशन में आपको सिग्नल दिख जाएगा। यहाँ पे बीपर ऑन होता है तो इसको आप म्यूट कर सकते हैं म्यूट वाले बटन से। तो ये देखते हैं, इसमें आप दोस्तों कोई भी नई सैटेलाइट ऐड कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, स्कैन कर सकते हैं। और बैक का बटन दबाएंगे तो यहाँ पे ट्रांसपोंडर ओपन हो जाएंगे, तो वो भी आप यहाँ पर देखते हैं। और अब मैं यहाँ से बैक करूँगा। इंस्टॉलेशन के बाद में आपको सिस्टम सेटिंग मिल जाती है, जिसके अंदर language setting, AV setting, local time setting, OSD setting, favourite का ऑप्शन मिल जाता है, अदर का ऑप्शन मिलता है, जिसके अंदर दोस्तों बीपर का ऑप्शन मिलता है, जिसको आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। अब मैं यहाँ से बैक करूँगा। इसके बाद में आपको यहाँ पे टूल्स मिल जाते हैं, जिसमें इंफॉर्मेशन दी गई है, इसका सॉफ्टवेयर वर्जन आप देख सकते हैं यहाँ पे। और इसके बाद में फैक्ट्री सेटिंग का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है, यूएसबी अपग्रेड और यूएसबी बैकअप आप कर सकते हैं और गेम मिल जाते हैं इसके अंदर। तो ये दोस्तों कुछ इस तरह का मेन्यू आपको इसके अंदर मिल जाता है। इस satellite finder मीटर में दोस्तों आप टीवी देखते हैं। अभी यहाँ पे दोस्तों dd free dish का चैनल चला हुआ है टेस्ट 420, जिस पे दोस्तों अभी केवल कलर बार आ रहा है। मैं यहाँ पे दोस्तों दूसरा जो होम चैनल है dd free dish का वो लगा के बता देता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, ये भी यहाँ पे अच्छी तरीके से चल रहा है, बहुत ही अच्छी तरीके से। इसके अंदर आप दोस्तों कोई सा भी चैनल यहाँ पे चला सकते हैं। कॉपीराइट इशू के कारण मैं आपको यहाँ पे ज़्यादा चैनल चला के नहीं दिखा सकता। और यहाँ पे दोस्तों अगर आप म्यूट करना चाहते हैं तो आप म्यूट कर सकते हैं म्यूट के बटन से। और देखते हैं अभी मैंने इसमें दोस्तों dd free dish की चैनल लिस्ट स्कैन की हुई है, तो वो आपको मैं दिखा रहा हूँ। तो ये आप यहाँ पर देखते हैं। तो इससे दोस्तों आप अपनी डिश को भी बहुत ही आसानी से सेट कर सकते हैं और साथ में आप टीवी भी इसमें देख सकते हैं। इसके अंदर दोस्तों तीन हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है। अगर लाइट नहीं आ रही होती है तो भी दोस्तों आप बहुत ही आसानी से इस मीटर की सहायता से किसी भी डिश को सेट कर सकते हैं। और इन्फो का बटन दबाएंगे तो दोस्तों आपको यहाँ पे स्क्रीन पे सिग्नल दिख जाएगा। तो देखते हैं। और बैक साइड में दोस्तों इसका स्पीकर मिलता है यहाँ पे, जिसकी वॉल्यूम आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो दोस्तों मैंने आपको इस वीडियो में इस satellite finder मीटर के बारे में पूरी जानकारी दे दी है। अब दोस्तों अगर आप इस satellite finder मीटर को खरीदना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और टॉप कमेंट में मिल जाएगा। तो दोस्तों लिंक से आप इसकी करंट प्राइस चेक कर सकते हैं और वहां से आप इसको खरीद भी सकते हैं। तो एक बार लिंक जरूर चेक कीजिए। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी मिल गई होगी। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को आप अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर भी कर दीजिए। और दोस्तों अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए और अगर अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दिए गए बेल आइकन को दबा के ऑल का ऑप्शन भी सिलेक्ट कर लीजिए ताकि आप हमारी आने वाली सभी इंटरेस्टिंग वीडियो सबसे पहले अपने मोबाइल पर देख पाएँ। तो मिलते हैं दोस्तों अगली इंटरेस्टिंग वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।